दोस्तों, आप सभी का UPSC PT स्पेशल सीरीज में स्वागत है। ये सीरीज चल रही है 2024 प्रीलिम्स के लिए और इसके पहले हमने art &culture को 2011 से लेकर 2023 तक के जितने भी क्वेश्चन थे उनको कवर कर लिया है। आज हम देखेंगे ANCIENT HISTORY, यानी एंशिएंट इंडिया में या ANCIENT HISTORY को कह दें तो उसमें PYQ series में एक ही वीडियो में हम देखेंगे 2011 से 2023 तक के जितने भी ANCIENT HISTORY से क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी को सॉल्व करेंगे। इसके अलावा ये हमारा जो है Telegram Channel है, इसको आप स्कैन कर सकते हैं अगर आपको pdf की ज़रूरत है, क्लासेस की इन्फॉर्मेशन चाहिए या फिर जो क्लासेस चल रही हैं उनकी इन्फॉर्मेशन चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे एग्ज़ाम नज़दीक आता जाएगा क्लासेस की ड्यूरेशन और इंटेंसिटी भी बढ़ती जाएगी, तो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो आप Telegram Channel जरूर ज्वाइन कीजिएगा या फिर टेलीग्राम पर जाकर STUDYON IAS नाम से सर्च कर सकते हैं। ठीक है, ये हमारा फेसबुक पेज है, इसको आप डायरेक्ट स्कैन कर सकते हैं। फेसबुक पेज पर भी क्लासेस चल रही हैं, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारा इंस्टाग्राम आईडी है, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम पर भी आपको जो है क्लासेस अपडेट मिल जाएंगी। ठीक है, या फिर स्टडी ऑन यूपीएससी नाम से सर्च कर सकते हैं। हमारा पेज है स्टडी ऑन यूपीएससी नाम से पेज है। ठीक है, बहरहाल ये सब बातें हो गई। तो समय के साथ एग्ज़ाम नज़दीक आता जा रहा है, तो सबसे पहले ANCIENT HISTORY में देखते हैं 2011 में क्वेश्चन कैसे पूछे गए थे। 2011 में एक क्वेश्चन आया था ANCIENT HISTORY से, अगर art &culture को हटा दें तो उसमें पूछा गया था सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन है कि यह प्रमुखता लौकिक सभ्यता थी तथा उसमें धार्मिक तत्व यद्यप उपस्थित था और वर्चस्वशाली नहीं था। ठीक है, तो ये कुछ की वर्ड है, ये भी आपको ध्यान रखना है कि सिंधु घाटी सभ्यता में प्रमुखता क्या थी, लौकिक सभ्यता थी, यानी उसमें धार्मिक तत्व देखने को मिलते थे, लेकिन वर्चस्वशाली नहीं था, यानी वो धार्मिक तत्व रिजिड नहीं था। ऑप्शन दो, उस काल में भारत में कपास से वस्त्र बनाए जाते थे। इसमें बताना है कौन कौन से कथन सही हैं। आप अगर मोहनजोदड़ो में देखेंगे, ठीक है, या सॉरी सिंधु घाटी सभ्यता की बात कर लें, मोहनजोदड़ो की बात बाद में करेंगे, पहले सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें। सिंधु घाटी सभ्यता में आप देखेंगे मातृदेवी और आदि शिव मोहर जैसी ये कुछ चीज़ें पाई गई हैं। इससे पता चलता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में जो है धार्मिक तत्व मौजूद थे, लेकिन ये रिजिड नहीं था, यानी वर्चस्वशाली नहीं था। तो इस प्रकार ऑप्शन एक जो है सही है। इसके अलावा ऑप्शन दो की बात करें तो उस काल में भारत में कपास से वस्त्र ब-, बनाए जाते थे, ये बात सही है। सही इसलिए है कि मोहनजोदड़ो में सूती वस्त्रों के टुकड़े मिले हैं। ठीक है, तो इससे पता चलता है कि भारत में कपास के वस्त्र बनाए जाते थे। तो इस प्रकार इसमें जो है हो जाएगा ऑप्शन एक और दो, यानी दोनों सही हैं। ठीक है, तो इसका जो है एक्सप्लेनेशन दिया गया है। यहाँ पर देखिए हड़प्पा संस्कृत की विभिन्न चरणों की में विभाजित किया गया है, यानी प्रारंभिक हड़प्पा संस्कृत, परिपक्व हड़प्पा संस्कृत, हड़प्पा के बाद की कैसे सिचुएशन थी, तो इन सभी चीज़ों को इसमें देखा गया है। तो आप देखें सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पेड़ों के जानवरों को, जैसे बैल हो गया, भैंस हो गया, बाघ की पूजा करते थे। चूँकि धर्म इस समय प्रभाव नहीं था तो इसलिए जो है वहाँ वर्चस्व नहीं देखने को मिलता है। तो ये भी, ये बात भी आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। इसके अलावा उन्नीस सौ उनतीस में पुरातत्वविदों ने मोहनजोदड़ो से सूती वस्त्रों के टुकड़े बरामद किए और पास के मेहरगढ़ में पाए जाने वाले विनौला में पाँच सौ ईसा पूर्व के ये आपको एरिया देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार देखेंगे इसमें एक और दो दोनों सुमेलित हैं। इसके अलावा बात करें तो ये जो आप चित्र देख रहे हैं ये एन सी ई आर टी की इलेवेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास की जो फर्स्ट पार्ट है, Indian history theme first part है, उससे ये लिया गया है। और मैप बेस्ड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, चाहे 2011 की बात हो, 12 की बात हो या 13 के बाद जब सिलेबस चेंज हुआ उसकी बात हो, मैप बेस्ड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इनके लोकेशन को आपको ध्यान रखना है। यानी हड़प्पा देखेंगे तो रावी नदी किनारे है, और इसके अलावा नागेश्वर, बालाकोट और रंगपुर, लोथल, तो इन सब जो है लोकेशन को आपको ध्यान रखना है। जैसे जैसे ये लेक्चर आगे बढ़ता जाएगा तो ये लोकेशन और क्लियर होता जाएगा। अभी आपको डिस्कस करेंगे कि ये जो एंशिएंट साइट हैं हड़प्पा सभ्यता की या फिर कह दें सिंधु घाटी सभ्यता की, ये किस नदी के किनारे स्थित है, किसने क्या खोजा था। तो जैसे जैसे क्वेश्चन आते जाएंगे वो सब सारी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। तो ये भी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर बात करें 2012 में क्वेश्चन पूछा गया था, पहला क्वेश्चन पूछा गया था, प्राचीन भारत में देश की अर्थव्यवस्था में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली श्रेणी संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, प्रत्येक श्रेणी राज्य के एक केंद्रीय प्राधिकरण के साथ पंजीकृत होती थी और प्रशासनिक स्तर पर राजा उसका प्रमुख होता था। ऑप्शन दो, श्रेणी ही वेतन, काम करने के नियमों, मानकों, कीमतों को सुनिश्चित करती थी। ऑप्शन तीन दिया है इसमें, श्रेणी को अपने सदस्यों पर न्यायिक अधिकार होता था। तो आपको सही उत्तर बताना है कि इसमें क्या सही है। ठीक है, श्रेणी पर, श्रेणी के संबंध में बताना है। तो अगर बात करें श्रेणी के संबंध में, तो श्रेणी के संबंध में तो श्रेणी या फिर जिसे जो है श्रेणीस कहते थे, श्रेणीस या फिर जिसे व्यापार श्रेणी कहते थे, ये रामायण और गुप्त काल और तमिल संगम साहित्य के कई नाटक व्यापार के दोषी या श्रेयांश के बारे में विस्तार से लिखते हैं। ठीक है, और इसके अलावा ये सुन ये सुनार, बुनकर, हाथी के दांत के कारीगर, यहाँ तक कि नमक बनाने वालों के पेशेवरों के निकाय थे।
ठीक है, जो गुणवत्ता के उत्पादन को नियंत्रित करने और इसके अलावा व्यापार के नैतिकता बनाए, उचित मजदूरी और कीमतों को बनाए रखने के लिए कभी सरकार जो सहकारी के रूप में संचालित होते थे। तो इस प्रकार देखेंगे इसमें जो है ऑप्शन दो श्रेणी ही वेतन काम के करने के नियम मानकों कीमतों को सुनिश्चित करते थे। इसके अलावा ऑप्शन तीन यानी श्रेणी को अपने सदस्यों पर न्यायिक अधिकार होता था, ये बात भी सही है। ठीक है, इसमें दो और तीन सही है। जहाँ तक बात है ऑप्शन एक की श्रेणी जो है राज्य के एक केंद्रीय प्राधिकरण के साथ पंजीकृत होती थी और प्रशासनिक स्तर पर राजा प्रमुख होता था, ये बात जो है गलत है। ठीक है, तो इसमें जो है ऑप्शन दो जो है वो सही है। यहाँ पर देखिए श्रेणी और श्रेणी या व्यापार श्रेणी के बारे में एक्सप्लेनेशन दिया गया है, इसको आपको पढ़ लेना है। ठीक है, यहाँ पर देखेंगे सर श्रेणी सदस्य कदाचार के दोषी पाए गए एक प्रमुख को महाभियोग चलाने और दंडित करने के हकदार थे। ठीक है, तो ये चीज़ें भी आपको देख लेनी है। इसके अलावा अगर बात करें 2012 में, यहाँ पर और डिटेल में ये भी दिया गया, इसको आप पढ़ लेना। इसके अलावा बात करें अगर 2012 में क्वेश्चन पूछा है, प्राचीन भा, कालीन भारत में हुई वैज्ञानिक प्रगति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, प्रथम शताब्दी ईस्वी में विभिन्न प्रकार के विशिष्ट शल्य औजारों का उपयोग आम था। ऑप्शन दो, तीसरी शताब्दी के आरंभ में मानव शरीर के आंतरिक अंगों का प्रत्यारोपण शुरू हुआ था, यानी शुरू हो चुका था। ऑप्शन तीन, पाँचवीं शताब्दी में कोण की ज्या का सिद्धांत ज्ञात था। ऑप्शन फोर, सातवीं शताब्दी में चक्रीय चतुर्भुज का सिद्धांत ज्ञात था। तो आपको सही उत्तर बताना है, ठीक है, प्राचीन कालीन भारत के में हुई वैज्ञानिक प्रगति के बारे में। तो अगर बात करें ऑप्शन ए की, तो प्रथम शताब्दी में बात करें तो विभिन्न प्रकार के विशिष्ट शैल्य औजार का उपयोग आम था। और इसी प्रथम शताब्दी की बात करें तो इसी प्रथम शताब्दी में जो है सुश्रुत जो थे वो शल्य चिकित्सक थे और फादर ऑफ सर्जरी के नाम से इनको जाना जाता है। तो इस प्रकार ऑप्शन एक सही है। इसके अलावा अगर ऑप्शन दो की बात करें तो तीसरी शताब्दी के आरंभ में मानव शरीर के आंतरिक अंगों का प्रत्यारोपण शुरू हुआ, ये बात गलत है, क्योंकि मानव शरीर के आंतरिक अंगों का प्रत्यारोपण की बात करें तो ये छठी शताब्दी के आसपास जो है शुरू हुआ था। ठीक है, इस प्रकार इसमें दो गलत हो जाएगा, तो दो जहाँ जहाँ हो एलिमिनेट कर दीजिए। ठीक है, इसके अलावा अगर बात करें पाँचवीं शताब्दी में कोण की ज्या का सिद्धांत ज्ञात था, ये बात बिल्कुल सही है। पाँचवीं शताब्दी की बात करें तो आर्यभट्ट जो थे, आर्यभट्ट ने जिन्होंने सूर्य सिद्धांत दिया था, तो इस प्रकार देखेंगे कोण का ज्या का सिद्धांत ज्ञात था। चौथी ऑप्शन की बात करें तो सातवीं शताब्दी में चक्रीय चतुर्भुज का सिद्धांत ज्ञात था, ये बात भी सही है। ब्रह्मगुप्त द्वारा जो है चक्रीय चतुर्भुज का सिद्धांत जो है दिया गया था। तो इस प्रकार इसमें देखेंगे, इसमें ऑप्शन सी जो है वो सही है, एक तीन और चार इसमें ऑप्शन में सही होगा यार। ठीक है, तो इसका एक्सप्लेनेशन और कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी गई है, इसको आपको पढ़ लेना है। अब बात करें दोस्तों 2013 की, ठीक है, ANCIENT HISTORY में जो है 2012 में जो है दो क्वेश्चन आए थे। अब बात करेंगे ANCIENT HISTORY के 2013 के क्वेश्चन की। अब इसमें देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन से इसमें भी क्वेश्चन पूछा गया है। निम्नलिखित में कौन से लक्षण सिंधु सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करते हैं? ऑप्शन एक, उनके विशाल महल व मंदिर होते थे। ऑप्शन दो, वे देवियों देवताओं दोनों की पूजा करते थे। ऑप्शन तीन, वे युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे गए रथों का प्रयोग करते थे। कौन सा कथन सही है? तो अगर बात करें सिंधु सभ्यता की तो उनके विशाल महल और मंदिर होते थे, ये बात जो है गलत है, ठीक है, क्योंकि ऐसे कोई साक्ष्य नहीं मिले। और जहाँ तक सिंधु सभ्यता की बात करें, वहाँ पर घोड़ों का साक्ष्य कोई नहीं मिले हैं। पालतू जानवर में जैसे बैल हो गया और भेड़, बकरी, भैंस, सुअर, ठीक है, जंगली जानवरों में सुअर हो गया, हिरण, घड़ियाल, इन सब के जो है साक्ष्य मिले, घोड़ों के साक्ष्य नहीं मिले। इस प्रकार ये दो गलत हो जाएगा। तो बचा कौन सा? ऑप्शन दो, वे देवी और देवताओं दोनों की पूजा करते थे, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें तो मोहनजोदड़ो से देखें विशाल स्नानागार मिला है, ये बात भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा देखिए एनसीईआरटी से ये हमने लिया है, इसमें देखिए हड़प्पा स्थलों से मिली जानवरों की हड्डियों में मवेशी, भेड़, बकरी, भैंस, सुअर और सभी पालतू जानवर थे। जंगली प्रजाति में वराह, सुअर, हिरण, घड़ियाल की हड्डियाँ भी मिली हैं। इसके अलावा मछली और पक्षियों की हड्डियाँ भी मिली हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है एनसीईआरटी से ली है और इसका एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दिया गया है, इसको आपको पढ़ लेना है। जहाँ तक अगर बात करें घोड़ों की या फिर अगर रथों की बात करें, जहाँ तक रथ की बात करें, घोड़ों की बात हम नहीं कर रहे हैं, तो सिनौली एक जगह है उत्तर प्रदेश राज्य के बागपत जिले में, वहाँ पर जो है सिंधु घाटी सभ्यता संबंधित बताया जाता है कि रथ के साक्ष्य मिले हैं। जबकि ऐसा माना जाता है कि जो रथ थे वो उनका आगमन आर्य की सभ्यता के साथ हुआ था, लेकिन जो तिथि कार्बन डेटिंग से पता चला है वो सिंधु घाटी सभ्यता के काल से है, ठीक है। ये भी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है समकालिक मुद्दों में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 2013 में, तो भारत की यात्रा करने वाले वेन सांग के तत्कालीन भारत की सामान्य दशाओं और संस्कृत का वर्णन किया है। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, सड़क और नदी मार्ग लूट मार्ग से पूरी तरह सुरक्षित थे। ऑप्शन दो, जहां तक अपराधों के लिए दंड का प्रश्न है, अग्नि, जल व विष द्वारा सत्य परीक्षा किया जाना ही किसी व्यक्ति की निर्दोषता अथवा दोष के निर्णय का साधन थे। ऑप्शन तीन, व्यापारियों को नौघाटों और नाकों नाकों पर शुल्क देना पड़ता था, यानी टोल टैक्स की बात कर रहा है। तो आपको बताना है कि तत्कालीन भारत की यात्रा में वेन सांग ने जो भारत का वर्णन किया है, इन तीनों कथनों में कौन-कौन सा सही है।
तो हर्षवर्धन के शासनकाल में जो है वेनसांग जो है भारत आया था और सम्राट हर्ष और उनके प्रशासन की प्रशंसा करते हुए जो है वेनसांग ने लिखा है कि वह कानून जो था वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट था, लेकिन सड़कें सुरक्षित नहीं थी और वह खुद भी कई बार लौट चुका था। तो इस प्रकार ऑप्शन एक जो है गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन एक जहाँ हो उसको एलिमिनेट कर दीजिए। ऑप्शन बी जो है दो और तीन सही होगा। ठीक है, तो वेनसांग ने जो है लिखा है, जहाँ तक अपराधों के लिए दंड का प्रश्न की बात की, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट व्यवस्था थी, ये भी आपको जानना है। और व्यापारी जो है टैक्स देते थे, ठीक है, ये भी बातें जो है वेनसांग ने लिखी है। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन बी जो हो जाएगा वो सही हो जाएगा। इसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे तो यहाँ पर दिया है, इसको आपको डिटेल में वेनसांग के बारे में आपको और चीज़ें पढ़ लेनी है। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हैं, इसको भी आपको देख लेना है। यानी वेनसांग जो था महायान बौद्ध धर्म में रुचि रखता था। अब बात करेंगे 2014 में। 2014 में दोस्तों एक ही क्वेश्चन पूछा गया था ANCIENT HISTORY से, और 2015 में भी ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। निम्नलिखित राज्यों में किनका संबंध बुद्ध के जीवन से था? अवंती, गांधार, कोसल, मगध। तो बुद्ध के जीवन की बात करें तो बुद्ध के जीवन से कोसल, मगध और इसके अलावा वैशाली और वज्जी था। ठीक है, तो इस प्रकार देखेंगे इसमें तीन और चार जो है सही है, ऑप्शन सी जो हो जाएगा वो सही हो जाएगा। अब इसमें मैप में जो है आपको लोकेशन देखना है, तो लोकेशन भी आपको ध्यान रखना है। वज्जी देख लीजिए यहाँ पर है, ठीक है। इसके अलावा कोसल भी आपको देखना है और मगध कहाँ है, मगध भी आपको ध्यान रखना है। तो लोकेशन भी आपको, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। इसके साथ साथ कि भगवान बुद्ध का या गौतम बुद्ध का जो है सम, के जीवन से कौन कौन से स्थान संबंधित थे, तो कोसल, मगध और इसके अलावा वैशाली और वज्जी भी इससे संबंधित थे। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है। वज्जी के नीचे देखिए वैशाली आ जाएगा, उसके उसके बाद जो है मगध। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए यहाँ पर दिया है। बुद्ध के कौशल और मगध साम्राज्यों में कस्बों और गांवों का भ्रमण किया, उनके दर्शन, उन्होंने दर्शन दी, शिक्षा दी। अन्य क्षेत्र में जहाँ वह घूमते थे वैशाली और वज्जी नामक स्थान था। ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। और बुद्ध जो थे शाक वंश से संबंधित थे, जिनकी राजधानी कपिलवस्तु थी, जिन्होंने बाद में बुद्ध के जीवन काल के दौरान जो है बढ़ते साम्राज्य को घेर लिया था। तो ये सब चीज़ें इसके अलावा भी दी हैं, इसको आपको देख लेना है। इसके अलावा दोस्तों 2015 की बात करें, 2015 में प्राचीन इतिहास से जो है बात करें तो प्राचीन इतिहास से भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन से सामंती व्यवस्था के अनिवार्य तत्व? ऑप्शन एक, अत्यंत सशक्त केंद्रीय राजनीतिक सत्ता और अत्यंत दुर्बल प्रांतीय और स्थानीय राजनीतिक सत्ता।
ठीक है, ऑप्शन दो, भूमि के नियंत्रण और स्वामित्व पर आधारित प्रशासनिक संरचना का उदय। ऑप्शन तीन, सामंत और उसके अधिपति के बीच स्वामी दास के संबंध बनाना। सही उत्तर आपको बताना है सामंती व्यवस्था के संबंध में। तो दोस्तों अगर ऑप्शन ए की बात करें तो जहां तक सामंती व्यवस्था की बात करें तो अत्यंत सशक्त केंद्रीय राजनीतिक सत्ता थी और अत्यंत दुर्बल जहां तक बात करें तो दुर्बल जो है प्रांतीय और स्थानीय राजनीतिक सत्ता नहीं थी, वहां भी सशक्त था। इस प्रकार ऑप्शन एक जो है गलत हो जाएगा, ठीक, एक जहां हो इसको एलिमिनेट कर दीजिए। ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो भी सही है कि सामंती व्यवस्था भूमि के नियंत्रण और स्वामित्व पर आधारित प्रशासनिक संरचना का उदय हुआ। इसके अलावा जो सामंती व्यवस्था जिसे जमान जमींदारी सिस्टम को के रूप में अक्सर जो है देखते हैं, तो ये देखेंगे सामंत और उसके अधिपति के बीच स्वामी और दास का संबंध बनाना शामिल था सामंती व्यवस्था में। इस प्रकार ऑप्शन बी जो हो जाएगा वो सही हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सामंतवाद राजा और अधीनस्थ कुलीन के बीच भिखारी और संतुलित सत्ता की राजनीतिक प्रणाली थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। यानी प्रांतीय स्थानीय राजनीतिक अधिकार सामंती व्यवस्था का कमजोर नहीं है। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। इसका एक्सप्लेनेशन यहाँ पर आप वीडियो पॉज करके या फिर pdf हमारे Telegram Channel पर जाकर आप ले सकते हैं। तो जैसा कि हमने बताया 2015 में 2014 वाला क्वेश्चन रिपीट किया गया, भगवान बुद्ध यानी किन राज्यों का संबंध भगवान बुद्ध के जीवन से है, तो कौशल और मगध सेम ऑप्शन दिया गया था। इसके अलावा वैशाली और वज्जी, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब बात करेंगे 2016 में। तो 2016 की बात करें प्राचीन इतिहास से जो है चार क्वेश्चन पूछे गए थे। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया, सम्राट अशोक के राजा देशों का सबसे पहले विकुटन यानी सबसे पहले किसने पढ़ा था? George Whewell, Max Muller, James Prinsep, William Jones. तो ये क्वेश्चन कई बार कई सारे एग्जामों में आ चुका है। तो जेम्स प्रिंसेप ने 1836 में जो है सबसे पहले जो है अशोक के जो है जो भी शिलालेख हैं उनको पढ़ा था। ठीक है, इसके अलावा विलियम जोन्स की बात करें तो विलियम जोन्स जो थे वो सत्रह सौ तिरासी में बंगाल के हाई कोर्ट के न्यायाधीश नियुक्त हुए थे। इसके अलावा इन्होंने अभिज्ञान शाकुंतलम का अनुवाद करवाया था। मैक्स मूलर की बात करें तो ये एक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो है कर्मचारी थे। तो इस प्रकार आपको पता चल गया कि सबसे पहले जो है अशोक के जो भी शिलालेख है उनको सबसे पहले पढ़ पाए हैं वो जेम्स प्रिंसेप थे, यानी उनका विकूटन यानी डिसाइफाई डिसाइफाई डिस्फाइवर किया था। अब बात करें क्वेश्चन नंबर टू की। उसमें पूछा है भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। शब्द दिए गए हैं, उनके विवरण दिए गए हैं। इरपत क्या मतलब भूमि और जिससे मिलने वाला राजस्व अलग से ग्राम जलाशय के रखरखाव के लिए निर्धारित कर दिया गया था। ऑप्शन दो। तुनियूर एक अकेले ब्राह्मण अथवा एक ब्राह्मण समूह को दान दिए जाने वाले ग्राम। ऑप्शन तीन। घटिका प्राय मंदिरों के साथ संबंध विद्यालय। सुमेलित कीजिए। एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जब आप ANCIENT HISTORY पढ़ें तो उसमें जो साउथ इंडियन की History है, ठीक है, पाल, चोल, ठीक है, इन सब में जो भी आपको कीवर्ड मिले वो आपको, या प्रशासनिक संबंधित कीवर्ड हो, चाहे राजनीतिक हो, ठीक है, सांस्कृतिक हो, उन कीवर्डों को आपको ध्यान रखना है। कीवर्ड से क्वेश्चन हमेशा आते हैं, ठीक है। अब इसमें देखेंगे तो एरपत की बात करें तो एरपत जो है भूमि जिसने मिलने वाला राजस्व अलग से ग्राम जलाशय के रख रखाव के लिए निर्धारित किया जाता था, ये बात सही है। घटिका की बात करें तो घटिका जो है धर्म सहित शिक्षा का केंद्र था, जो आकार में छोटा था, जबकि अग्रहारा एक बड़ा संस्थान था, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। और घटिका जो था प्रायः मंदिरों के साथ संबंध क्या था, विद्यालय था। तनियूर की बात करें तो इसमें एक अकेले ब्राह्मण और एक ब्राह्मण समूह के दान किए ग्राम की बात कर रहा है, लेकिन तनियूर की बात करें एक विशाल ग्राम सभा था, ग्राम था, जहां यह चोलों के अधीन विशिष्ट राजस्व इकाइयां हुआ करती थी। तो इस प्रकार यह अकेले ब्राह्मण अथवा ब्राह्मण समूह को दान दिए जाने वाले ग्राम से इसका संबंध नहीं है, बल्कि एक विशाल ग्राम सब ग्राम था जहां चोलों के अधीन विशिष्ट राजस्व इकाइयां हुआ करती थी। तो दो ऑप्शन जो है गलत हो जाएगा, तो दो जहां जहां वो एलिमिनेट कर दीजिए। इसमें एक और तीन सही है, तो ऑप्शन डी जो होगा इसमें सही होगा। इसके अलावा देखिए इसका एक्सप्लेनेशन इसमें दिया गया है, इसको भी आपको डिटेल में पढ़ लेना है। जैसा कि हमने कहा है, ये बातें आपको विशेषता ध्यान रखनी है कि चाहे गुप्ता पीरियड की बात हो या सिंधु घाटी सभ्यता की बात हो, विशेषता अगर बात करें तो एक सेकेंड, सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस। अगर विशेषता बात करें तो साउथ इंडियन History में चोला हो गया, चेरा हो गया, पांड्या हो गए, इन सब चीज़ों के बारे में जो है जो भी की टर्म आए, चाहे प्रशासनिक ढांचा से राजस्व संबंधित है, वो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब बात करेंगे 2016 में पूछे गए तीसरे क्वेश्चन की। इसमें पूछा है प्राचीन भारत के निम्नलिखित पुस्तकों में से किस एक में शुंग राजवंश के संस्थापक के पुत्र की प्रेम कहानी है। ठीक है, तो इसमें दिखा है स्वप्न दास दत्त, मालविकाग्निमित्रम, मेघदूत रत्नावली। तो आपको बताना है कि प्राचीन भारत के में निम्नलिखित पुस्तकों में से किस एक में शुंग राजवंश के संस्थापक के पुत्र की प्रेम कहानी है। तो शुंग सम्राट की बात करें तो अग्निमित्र, ठीक है, उनकी प्रेम कहानी है। और उनकी प्रेम कहानी की बात करें तो कालिदास जी द्वारा रचित मालविकाग्निमित्रम, ये मालविकाग्निमित्र है, इसमें जो है ये पुस्तक है, इसका संबंध शुंग राजवंश के संस्थापक के पुत्र की प्रेम कहानी से संबंधित है, जिसके रचयिता जो थे कालिदास थे। इसके अलावा मेघदूत की रचना भी कालिदास द्वारा रचित है, जिसे संस्कृत एक काव्य है। इसके अलावा अगर बात करें स्वप्न वास दत्त की बात करें तो ये भाषा द्वारा लिखित जो है छह कृत्यों में से एक है, ठीक है। और रत्नावली की बात करें तो इसे जो है हर्षवर्धन द्वारा लिखा गया था। तो इसमें आंसर अगर बात करें तो आंसर होगा ऑप्शन बी मालविकाग्निमित्रम, और इसे कालिदास द्वारा लिखा गया था। और ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ। इसके अलावा मेघदूत जो है ये भी कालिदास द्वारा लिखी गई जो संस्कृत काव्य रचना है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। इसका जो है एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दिया गया है, इसको आपको देख लेना है, ठीक है। अब बात करेंगे लास्ट क्वेश्चन 2016 में पूछे गए क्वेश्चन नंबर फोर की, भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में इतिवृत्तों, राजवंशी इतिहासों और वीर गाथाओं को कंठस्थ करना निम्नलिखित में किसका व्यवसाय था? ऑप्शन एक श्रमण, ऑप्शन बी परिव्राजक, ऑप्शन सी अग्रहारिक, ऑप्शन डी मगध। तो इसमें अभी मैंने बताया अग्रहारिक की बात करी, ठीक है। अग्रहारा या बात करें तो घाटिका धर्म सहित जो शिक्षा का केंद्र था, आकार में छोटा, जबकि अग्रहारा एक बड़ा संस्थान है, ठीक है। और श्रमण की बात करें, श्रमण वो होते हैं जिन्हें साधक कहते हैं, साधक को क्या कहते हैं? श्रमण, ठीक है। और परिवर्जक का मतलब होता है जो जो है भ्रमण करते हैं, जगह जगह भ्रमण करते हैं, उनका संबंध इससे होता है। और अग्रहारिक की बात हमने कर ली गई, दान में दी गई भूमि की देखभाल करने वाले क्या कहते हैं? अग्रहारिक कहते हैं। तो इसका आंसर जो होगा मगध होगा, ठीक है। तो इसमें देखेंगे कि ये जो थे वैदिक काल के पुरोहित परिवार के वंशज थे, इनका काम था कि जो है कि सांस्कृतिक इतिहास संदर्भ में इतिवृत्त राजवंशी और इतिहासों को वीर गाथाओं को कंठस्थ करना, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है। इसका संबंध जो है किससे है? मगध से है। अब बात करते हैं दोस्तों 2017 में तो art &culture से क्वेश्चन पूछा गया था, 18 में art &culture से पूछा गया था। art &culture की आपने अगर प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप सारे वीडियो देख लीजिएगा। हमने एक वीडियो में ही दो, दो से ढाई घंटे का वीडियो जो है 2011 2023 में डिटेल में एनालिसिस किया है। तो जो art &culture में बचा हुआ पार्ट है ANCIENT HISTORY का, उसको डिस्कस कर रहे हैं। तो 17 और 18 की बात करें तो 18, 17, 18 में art &culture से क्वेश्चन में हमने डिस्कस कर दिया। अब बात करें 2019 में, तो निम्नलिखित में कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? चौहुंदड़ो, कोटदीजी, सोहगरा, देशलपुर। तो आपको बताना है कौन सा जो है इसमें हड़प्पा स्थल नहीं है। जहाँ तक चौहुंदड़ो की बात करें और कोटदीजी देसलपुर की बात करें तो ये तीनों जो है हड़प्पा स्थल है। और यहीं सोहगौरा की बात करें तो सोहगौरा जो है यूपी के गोरखपुर में स्थित है और यहाँ पर ब्राह्मणी प्राकृत भाषा में लिखा गया जो है आपको अशोक युग का ताम्र शिलालेख मिला है, ठीक है। ये है ताम्र शिलालेख और ये अशोक अशोक के शासनकाल से संबंधित है, ठीक है। और ये ब्राह्मणी लिपि में लिखा गया है। तो इस प्रकार देखेंगे सोहगौरा का संबंध जो है यूपी गोरखपुर से है और ये हड़प्पा स्थल नहीं, बाकी तीनों जो है ये जो हड़प्पा स्थल है। तो यहाँ पर देखेंगे ये कोटदीजी है, देसलपुर है, ठीक है, चौंदड़ो है। इसके अलावा यहाँ पर आएंगे ठीक है, तीन चीज़ें हो गई, तीन ऑप्शन था और चौथा था सोगौरा। इसके अलावा देखेंगे राखी गढ़ी, ठीक है, मांडा सबसे जो है उत्तर में स्थित जो है जगह है सिंधु घाटी सभ्यता की। और इसके अलावा सुखगौंड दौर की बात करें तो ये जो है सबसे जो है पश्चिम में स्थित जगह है। अब देखिए इसमें अदर इंपॉर्टेंट साइट की बात किया गया है तो रोपड़ से क्या, रोपड़ सतलज नदी किनारे है, यहाँ पर जो है कुत्ते के साथ जो है मानव कंकाल मिला है। इसके अलावा बनावली की घग्गर रिवर के किनारे, कोट दीजिए इंडस रिवर के किनारे है। सुतकोडा की बात करें तो यहाँ पर जो है एविडेंस मिला है पोर्ट बरियल का। आलमगढ़ की बात करें हिंडन रिवर किनारे हैं। तो ये रिवर और मेजर साइट्स, ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी। मांडा रिवर, मांडा की बात करें, ठीक है, जम्मू कश्मीर में, तो ये मांडा रिवर जो है चेनाब, सॉरी चेनाब रिवर के किनारे है। इसके अलावा रंगपुर की बात करें तो ये जो है मदर रिवर के किनारे है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, कौन सी साइट्स किस नदी के किनारे है, क्या खोजा गया, ये चीज़ें आपको मैंने दे दी है। इसमें आपको कुछ भी खोजने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इतना भी तैयार कर लेते हैं मैप बेस्ड क्वेश्चन, तो आपके अगर सिंधु घाटी सभ्यता से मैप बेस्ड क्वेश्चन आते हैं तो सारे क्वेश्चन हल हो जाएंगे, ठीक है। अब बात करेंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन में सबसे नॉर्थन मोस्ट पार्ट की बात करें तो मांडा। अगर आपसे पूछा जाए कि सब जो सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार है उसका सबसे उत्तरोत्तर भाग कहाँ स्थित है, कौन सा स्थान है, तो वो मांडा आपको बताना है, चेनाब रिवर किनारे। इसके अलावा अगर आपको पूछा जाए सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वोत्तर भाग कहाँ है, विस्तार कहाँ है, तो आलमगढ़ यूपी मेरठ हिंडन रिवर किनारे। अगर आपसे पूछा जाए सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिणोत्तर छोर कौन सा है, तो आपको बताना है दैमादत्त महाराष्ट्र परवा रिवर के किनारे, ठीक है। और अगर आपको पूछा जाए सबसे पश्चिमोत्तर क्षेत्र कौन सा है या जगह कौन सी है सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार की, तो आपको बताना है सुतगोंडोर जो है पाकिस्तान, ठीक है, दस्क रिवर के किनारे है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और ये आपको जो है स्पेसिफिक एनसीईआरटी में भी ऐसा नहीं मिलेगा, लेकिन ये आपको चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं, तो कुछ चीज़ें एनसीईआरटी में है, कुछ चीज़ें नहीं हैं, इसलिए आपको एक जगह दिया गया। इसके अलावा अगर बात करें तो साइट्स दिया गया है, कब खोजा गया, लोकेशन और इम्पॉर्टेंट फाइंडिंग की बात की गई है, तो इसको भी आपको देख लेना है। देखिए इसमें आपको छोटा दिख रहा होगा, लेकिन जब आप pdf देखेंगे तो इसमें देखिए सारी चीज़ें डिटेल में दी गई है, यानी हड़प्पा साइट कब खोजा, किसने खोजा, जैसे हड़प्पा साइट 1921 में दयाराम साहनी ने जो है, तो कौन से नदी के किनारे है। इसके अलावा मोहनजोदड़ो के कब किसने खोजा, तो इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर दिया गया है, इसको आपको देख लेना है, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है, ठीक है। हमें जहाँ तक जो चीज़ें सही लगी, जो चीज़ें आपके लिए ज़रूरी हैं, वो सारी चीज़ें हमने आपको एक जगह प्रोवाइड करवा दी हैं। अब 2019 में क्वेश्चन पूछा गया, क्वेश्चन नंबर 2 पूछा गया, निम्नलिखित में किस उभारदार मूर्तिशिल्प यानी रिलीफ कल्चर स्कल्पचर शिलालेख में अशोक के प्रस्तर रूपचित्र के साथ रण्यो अशोक यानी राजा अशोक उल्लेखित, कंगनहल्ली, शाहबाद गढ़ी, सांची, सोगौरा। सोगौरा अभी आया था ना, कहाँ मैंने बताया था सोगौरा बताया था यूपी गोरखपुर। ठीक है, ये अशोक से संबंधित है। लेकिन अगर बात करें कि इन चारों स्थानों में कहाँ पर रणयो अशोक राजा अशोक लिखा गया है, कौन से रिलीफ स्कल्पचर में, तो ये देखिए यह रिलीफ स्कल्पचर की बात कर रहा है और ये है कंगनहल्ली। ठीक है, कंगनहल्ली कहाँ है? कर्नाटका में है, तो इसका संबंध जो है कर्नाटका से है। इसके अलावा शहबाजगढ़ी की बात करें तो ये पाकिस्तान में है। सांची जो है आपको पता ही है कहाँ है, एमपी में है। और सहगौरा आपको पता है कहाँ बताया, यूपी गोरखपुर में है। इसके अलावा देखेंगे जो अशोक के जो है शिलालेख हैं उनके बारे में जो है यहाँ पर मैप में दिया है। मैप बेस्ड क्वेश्चन 2023 में, 2022 में, ठीक है, क्वेश्चन पूछे गए थे। 2023 में जो है यारगुड़ी जो है, जगौड़, धौली 2022 में क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, इसके अलावा कलसी से क्वेश्चन पूछा गया था कि ये किस राज्य में स्थित है, मिलान करने के लिए दे दिया गया था। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो उसके पहले देखिए यहाँ पर एक्सप्लेनेशन दिया गया है, इसके बारे में आपको पढ़ लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करें तो गुप्त काल के दौरान भारत में बाल श्रम यानी विष्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक, इसे राज्य के लिए आय का एक स्रोत जनता द्वारा दिया जाने वाला एक प्रकार का कर माना जाता था। ऑप्शन दो, यह गुप्त साम्राज्य के मध्य प्रदेश काठियावाड़ क्षेत्रों में पूर्णतः अविद्यमान था, यानी वहाँ पर उपस्थित नहीं था। ऑप्शन सी, बालक श्रमिक साप्ताहिक मजदूरी के हकदार होते थे। ऑप्शन डी, मजदूर के ज्येष्ठ पुत्र को बालक श्रमिक के रूप में भेज दिया जाता था। तो आपको बताना है कि जो गुप्त काल के दौरान जो है भारत में बालक श्रम यानी विष्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है। तो दोस्तों अगर बात करें विष्ट की, तो विष्ट को कर के बदले में श्रम करना के रूप में जाना जाता था और यह साप्ताहिक मजदूरी के हकदार नहीं था। तो कुल मिलाकर इसमें जो ऑप्शन एक है इसे राज्य के लिए आय का एक स्रोत यानी टैक्स के रूप में जाना जाता था और जनता द्वारा दिए जाने वाले एक प्रकार का कर माना जाता था। तो ये जो है इसमें ऑप्शन एक जो है यानी ए जो है वो सही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए गुप्त काल में विष्ट बाल श्रम राज्य के लिए एक आय का स्रोत था, जनता द्वारा दिए जाने वाले एक प्रकार का कर माना जाता था और विष्ट को कर के बदले श्रम करना पड़ा और इसलिए यह साप्ताहिक मजदूरी के हकदार नहीं था। किसी को भी बाल श्रमिक रूप में भेजा जा सकता था, ना कि विशेष रूप से मजदूर के जेठ पुस्त को। तो ये इस प्रकार देखेंगे, इसमें केवल और केवल सही आंसर जो है ऑप्शन ए होगा। ठीक है, अब बात करेंगे दो हज़ार दोस्तों 2020 में, 2020 में जो है पांच क्वेश्चन पूछे गए ANCIENT HISTORY से, art &culture के क्वेश्चन को हटा दें तो 2020 में जो है पांच क्वेश्चन पूछे गए थे। सबसे पहला क्वेश्चन इसमें था, निम्नलिखित कथनों में कौन सा उपवाक्य उत्तर हर्षकालीन स्रोतों में प्रायः उल्लेखित हुंडी के रूप में परिभाषा बताता है। ऑप्शन एक, राजा द्वारा अपने अधीनस्थों को दिया गया परामर्श, हुंडी के संदर्भ में पूछ रहा है दोस्तों, ये चीज़ ध्यान रखना है। कीवर्ड क्या है, हुंडी। प्रतिदिन का लेखा जोखा अंकित करने वाला बही खाता। ऑप्शन सी, विनिमय पत्र यानी एक्सचेंज पत्र। ऑप्शन डी, सामंत द्वारा अपने अधीनस्थों को दिए जाने गए आदेश। तो हुंडी के बारे में दोस्तों बात करें तो हुंडी क्या था? एक वित्तीय साधन था जो व्यापार और ऋण के लेन देन में उपयोग के लिए मध्यकालीन भारत में विकसित हुआ। तो इस प्रकार देखेंगे यह क्या था, एक विनिमय पत्र था। ये देखिए एक हुंडी है। तो मध्यकालीन भारत में इस तरीके की हुंडी जारी की जाती थी, ठीक है। तो इसको जो है देकर जो है एक्सचेंज था, इसके बदले जो है पैसा या व्यापार किया जाता था। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। हुंडी क्या है? एक प्रकार का जो है वित्तीय साधन है जिसे विनिमय पत्र के रूप में भी जानते हैं। इसका देखिए एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दिया गया, एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी दी गई है इससे संबंधित जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू की बात करें तो भारत के इतिहास के संदर्भ में कुल्यावाप द्रोणवाप शब्द क्या निर्दिष्ट करते हैं? ऑप्शन एक भूमि माप, ऑप्शन बी विभिन्न मौद्रिक मूल्यों के सिक्के, ऑप्शन सी नगर की भूमि का वर्गीकरण, ऑप्शन डी धार्मिक अनुष्ठान। तो दोस्तों अगर बात करें कुल्यावाप और द्रोणवाप, सबसे पहले वाप का मतलब आप समझ लें तो आपको पता चल जाएगा। वाप का मतलब होता है बोना। अब बोना का मतलब जैसे कृषि में जो बीज वगैरह बोई जाती है या पैमाना होता है, तो गुप्त काल के दौरान भूमि माप की के लिए विभिन्न जो है मापों को यूज किया जाता था। जैसे छोटी दूरी के लिए क्या यूज किया जाता था? अंगुल, हस्त, और बड़ी दूरी के लिए जो है अर्धवाप, और इसके अलावा जो है कुल्यवाप, द्रोणवाप। तो ये चीज़ें जो है भूमि मापन के लिए यूज की जाती थी गुप्त काल के दौरान। इसका संबंध किससे है? गुप्त काल के दौरान जो है भूमि मापन प्रक्रिया संबंधित है, अपनाई गई विभिन्न मापों के इससे संबंधित है, ठीक है। अब जहाँ तक बात करें तो शब्द की बात करें, जैसे अगर हमने बताया छोटी दूरियों के लिए अंगुला लगभग तीन चौथा इंच, हस्त जो है क्यूबिट में होता था, कोहनी की नोक और मध्य उंगली के बीच मानकीकृत दूरी होती थी अठारह इंच। इसका बड़ी दूरियों के लिए गुप्त काल में जो है अर्धवाप, ठीक है, डेढ़ एकड़, सॉरी आधा एकड़, द्रोणवाप जो है डेढ़ एकड़ से दो एकड़, कुल्यवाप जो है बारह से सोलह एकड़ के लिए ये पैमाने जो है बनाए गए थे। कुल्यवाप अनाज का एक कुल बोने के लिए आवश्यक क्षेत्र या द्रोणवाप अनाज का एक द्रोण बोने के लिए आवश्यक क्षेत्र को डिनोट करता है। कुल मिलाकर कुल्यवाप, द्रोणवाप या अध्यवाप, अंगुला, हस्त, ये क्या थे? ये भूमि माप के तरीके थे गुप्त काल में। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में किस शासक ने अपनी प्रजा को इस अभिलेख के माध्यम से परामर्श दिया? कोई भी व्यक्ति जो अपने संप्रदाय को महिमा मंडित करने के दृष्टि से अपने धार्मिक संप्रदाय की प्रशंसा करता है या अपने संप्रदायों के प्रति अत्यधिक भक्ति के कारण अन्य संप्रदायों की निंदा करता है, वह अपितु अपने संप्रदाय को गंभीर रूप से हानि पहुंचाता है। तो आपको बताना है किस शासक ने अपनी प्रजा को इस अभिलेख के माध्यम से परामर्श दिया था, जो अभिलेख में ये बातें जो है दिया गया था। कोई भी व्यक्ति जो अपने संप्रदाय को महिमा मंडित करने के दृष्टि से अपने धार्मिक संप्रदाय की प्रशंसा करता है या अपने संप्रदाय के प्रति अत्यधिक भक्ति के कारण अन्य संप्रदाय को निंदा करता है, वह अपितु अपने संप्रदाय को गंभीर रूप से हानि पहुंचाता है। तो आपको बताना है इन चारों शासक में अशोक, हर्षवर्धन, समुद्रगुप्त, कृष्णदेवराय, किसने ये कहा था? तो अगर बात करेंगे इसमें जो ये बात ये कही गई थी तो अशोक ने अपने शिलालेख में या अभिलेख में ये बातें कही थी, ठीक है। तो अशोक की बात करें तो अशोक जो है बौद्ध संप्रदाय के सिद्धांतों का प्रचार का श्रेय दिया जाता है, यानी बौद्ध धर्म से संबंधित था। अशोक के धम्म यानी जीवन का तरीका में भगवान के लिए कोई पूजा बलिदान शामिल नहीं था। वे सोचते थे कि उनकी प्रजा के प्रति उनका कर्तव्य वैसा ही है जैसा एक पिता अपने पुत्र के प्रति होता है। इसके अलावा अगर अशोक की बात करें तो अदर इम्पॉर्टेंट जो है पॉइंट दिए गए हैं, इसको आपको देख लेना है। इसमें बारहवें शिलालेख में ये बातें लिखी गई हैं। जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के शिलालेख को समझने वाला पहला व्यक्ति था, 2011 में जो क्वेश्चन पूछा गया था। और बारहवें शिला के लेख में जो है ऐसे चौदह शिलालेख में उसमें बारहवें जो प्रमुख शिलालेख है उसमें जो है ये बातें दी गई हैं। इसके अलावा भी और सारी बातें हैं, इसको पढ़ लेना। अब बात करें मौर्य वंश के तीसरे सम्राट जो महान सम्राट अशोक कहलाया, कलिंग युद्ध के बाद ये जो है बौद्ध धर्म को अपना लिए और इन्होंने जो है पूरे उपमहाद्वीप में जो है आधुनिक अफगानिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान में भी जो है अपने जो है पिलर जो है पिलर पर भी जो है धम्म जो है लिखवाए, शिलालेख पर भी जो है इन्होंने लिखवाए। यानी कुल मिलाकर तैंतीस शिलालेख हैं, जिनमें प्रमुख शिलालेख, लघु शिलालेख जो है अलग शिलालेख हैं, प्रमुख जो है स्तंभ हैं या इस प्रकार के पिलर हैं। अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आप मेहरौली का स्तंभ देखे होंगे तो उसे जो है प्रमुख स्तंभ शिलालेख कहते हैं। उस पर आप देखेंगे अशोक ने जो है धम्म की बातें जो है गुदवाई हैं और लघु शिलालेख हैं। जहाँ तक बात करें अध्यादेश की प्रमुख शिलालेख की बात करें तो इसमें जो है चौदह शिलालेख हैं और चौदह शिलालेख में जो है अलग अलग बातें लिखी गई हैं। इसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इन चौदह शिलालेखों को वीडियो पॉज करके या फिर जो है वीडियो पॉज नहीं करते हैं आप, pdf से जो है ये चीज़ें आपको पढ़ लेनी है कि पहले शिलालेख में क्या बातें लिखी गई हैं, दूसरे शिलालेख में क्या बातें लिखी गई हैं, ये चीज़ें आपको देख लेनी है, ठीक है। ये तो हो गई प्रमुख शिलालेख की बात। अब बात करते हैं लघु शिलालेख। लघु शिलालेख देश भर में और अफगानिस्तान में लगभग पंद्रह चट्टानों पर जो है लघु शिलालेख पाए जाते हैं। लेकिन जहाँ तक बात है अशोक ने इसमें केवल चार स्थानों पर अपने नाम का प्रयोग किया गया है। मस्की, ब्रह्मगिरी जो कर्नाटक में है, मस्की गुर्जरा एमपी में है, नट्टूर जो है एमपी में है। तो ब्रह्मगिरी, ठीक है, इसके अलावा गुर्जर और मस्की जो है और एमपी में गुर्जरा, इन चार स्थान पर जो है ये चार जो है लघु शिलालेख हैं जिसमें जो है अशोक का नाम उद्धृत है। इसके अलावा बचे जो है ग्यारह शिलालेख है उस पर जो है अशोक का नाम नहीं है। ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखना। अब बात करेंगे पीलर शिलालेख या स्तंभ शिलालेख में। तो स्तंभ शिलालेख में एक फैक्चुअल जानकारी और क्वेश्चन आया पूछा गया है कि जो टोपरा, रामपुरवा, निगाली सागर, लौरिया, अर्जा, लौरिया, नंदनगढ़, सारनाथ और मेरठ में पाए गए जो शिलालेख है उसे फिरोज शाह तुगलक ने स्तंभों को एक टोपरा से दूसरा मेरठ से दिल्ली का स्थानांतरित किया था। यानी इन जो शिलालेखों के नाम बताए टोपरा और मेरठ वाला शिलालेख, इन्होंने जो है फिरोज शाह तुगलक ने जो है उसे कहा दिल्ली में जो है आप देखेंगे कुतुब मीनार परिसर में आप देखेंगे मेहरौली स्थान है, वहाँ पर जो है स्थानांतरित कर दिया गया था।
ये चीज़ें फैक्चुअल हो गई। इसके अलावा अगर बात करें पीलर शिलालेख, पहले शिलालेख में जो है दूसरे में, तीसरे में, चौथे में, पाँचवें में, छठवें में, सातवें में जो है सात शिलालेख हैं। सॉरी शिलालेख नहीं, स्तंभ शिलालेख है। स्तंभ शिलालेख में आप देखेंगे तो उसमें क्या क्या बातें हैं, इसको आपको जो है वीडियो पॉज करके आपको देख लेना है कि इस स्तंभ शिलालेख में सात शिलालेख हैं, उसमें जो है क्या क्या बातें कही गई हैं। अन्य प्रासंगिक शिलालेखों की बात करें तो जैसे इलाहाबाद में कोसम क्वींस शिलालेख, कौशाम्बी में उसमें क्या बातें की गई हैं, कांधार शिलालेख में, कलिंग शिलालेख में, रुम्मिनदेई शिलालेख से क्वेश्चन आया है, इसमें उल्लेखित किया गया लुम्बिनी गांव बुद्ध का जन्मस्थान जो बाली से छूट दी जाएगी और केवल भाग का आठवां हिस्सा देना होगा। इसके अलावा रुद्रदामन का गिरनार शिलालेख काठियावाड़, इसमें भी जो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के दौरान ये क्वेश्चन आ चुका है स्टेट पीसीएस में। लघु शिलालेख फर्स्ट, थर्ड, शाहबाजगढ़ी, इन सब शिलालेखों को आपको पढ़ लेना है। आपको एनसीईआरटी में ऐसा एक जगह नहीं मिलेगा जैसे हमने एक जगह आपको दिया है, चाहे वो शिलालेख की बात करें, लघु शिलालेख की बात करें, स्तंभ जो है शिलालेख की बात करें, इन सब चीज़ों को आपको एक जगह दिया गया है। अब ये आपकी जिम्मेदारी बनती है आपको इसको पढ़ने के। इसके अलावा अशोक के प्रमुख शिलालेख का एक अंश इसमें भी दिया गया है कि देवताओं के प्रिय को इस प्रकार कहते हैं कि मेरे राज्य से अभिषेक के राज्याभिषेक के बारह साल बाद मैंने लोगों का कल्याण और खुशी के लिए धम्म के आदेश लिखवाना शुरू कर दिया ताकि लोगों का उनका उल्लंघन न करते धम्म में बढ़ सके। सोच लोगों का लोगों का कल्याण और खुशी कैसे सुरक्षित की जा सकती है, मैंने अपना ध्यान अपने रिश्तेदारों से दूर रहने वालों पर देता हूँ ताकि मैं उन्हें खुशी की ओर ले जा सकूँ और फिर उनके अनुसार कार्य करता हूँ। मैं सभी समूहों के लिए ऐसा ही करता हूँ। मैंने सभी धर्मों को विभिन्न सम्मानों से सम्मानित किया है, लेकिन लोगों को व्यक्तिगत रूप से मिलना सबसे अच्छा मानता हूँ। तो ये आप देखेंगे, ये एक शिलालेख में जो है ये सारी चीज़ें जो है लिखी गई हैं। एक सेकंड, ठीक है। प्रमुख शिलालेख जो मेन शिलालेख है उसमें शिलालेख नंबर छः में ये चीज़ें लिखी गई हैं, तो इस चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा 2020 में जो है चौथा क्वेश्चन पूछा गया, प्रसिद्ध स्थल दिए गए थे, वर्तमान राज्य के बारे में पूछा था। भिलसा मध्य प्रदेश, द्वार समुद्र महाराष्ट्र, गिरनार गुजरात, स्थानेश्वर उत्तर प्रदेश। तो आपको बताना है कि प्रसिद्ध स्थल हैं वर्तमान राज्य, सुमेलित आपको करना है। तो यहाँ तक भिलसा की बात करें तो भिलसा जो है मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है, और यह शुंग वंश का मुख्य केंद्र भी था, ठीक है, तो ये सही है। द्वार समुद्रम की बात करें, द्वार समुद्र होयसल की एक शाही राजधानी थी और ये महाराष्ट्र में ना स्थित होकर कहाँ स्थित है, कर्नाटका में, ठीक है। ऑप्शन दो गलत, ऑप्शन दो जहाँ हो उसको एलिमिनेट कर दीजिए। गिरनार की बात करें तो गिरनार जो है जूनागढ़ जिले में जो है आप देखेंगे पहाड़ियों के लिए फेमस है गुजरात।
ठीक है, गुजरात में, ये ऑप्शन सही है। स्थानेश्वर की बात करें तो ये हरियाणा में स्थित है, ना कि उत्तर प्रदेश में। ये किस लिए फेमस है? यहाँ पर पांडवों ने भगवान शिव की, शिव को जो है शिव से प्रार्थना की थी, इसलिए फेमस है। तो कुल मिलाकर इसमें जो सही हो आंसर होगा वो होगा भिलसा और गिरनार सुमेलित है। स्थानेश्वर कहाँ? हरियाणा में। द्वार समुद्र कहाँ? कर्नाटक में है। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन एक जो होगा या ए होगा, एक और तीन जो है सही होगा इसका, ठीक है। आज बात करते हैं 2020 में जो है क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या पूछा गया है। प्राचीन भारतीय गुप्त वंश, गुप्त राजवंश के समय के संदर्भ में नगर घंटशाला, कदुरा, चौल किसके लिए विख्यात है? तो आप देख रहे होंगे चाहे गुप्त वंश की बात हो, चाहे साउथ इंडियन हिस्ट्री की बात हो, चाहे नॉर्थ इंडियन हिस्ट्री की बात हो, प्रशासनिक संबंधित कुछ कीवर्ड हैं, आर्थिक संबंधित कुछ कीवर्ड हैं, तो ये कीवर्ड से ही क्वेश्चन आते हैं। तो आप previous year question paper solve करने का यही फ़ायदा है कि आपको पता चल जाएगा किस पे ज़्यादा फोकस करना है, किस पे कम फोकस करना है, ठीक है। तो आप 2011-2023 तक क्वेश्चन देख डाल रहे होंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा ANCIENT HISTORY में भी कौन सा सेक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्राचीन भारतीय इतिहास में गुप्त राजवंश के सम, सं, समय में संदर्भ में नगर घंटशाला, कदुरा, चौल किसके लिए विख्यात थे? ऑप्शन एक विदेशी व्यापार करने वाले बंदरगाह, ऑप्शन बी शक्तिशाली राज्यों की राजधानी, ऑप्शन सी उत्कृष्ट प्रस्तर कला स्थापत्य संबंधित स्थान, ऑप्शन डी बौद्ध धर्म के महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल। तो अगर नगर घंटशाला, कदुरा, चौल की बात आए, ऐसे वर्ड अगर आपको दिख रहे हैं, अगर आपको नहीं भी आते हैं तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप गेस ही करिए, लेकिन अगर आपको आते हैं तो ठीक है, लेकिन ऐसे जो वर्ड होते हैं प्रायः अगर देखें नगर घंटशाला की बात करें, चौल की बात करें, तो ऐसे जो वर्ड होते हैं ये जो संबंधित होते हैं विदेशी व्यापार करने वाले बंदरगाह संबंधित होते हैं। आपको एक मैप जरूर ध्यान रखना है, ANCIENT HISTORY या एंशिएंट जो पोर्ट सिटी हैं या पोर्ट हैं उसको आपको ध्यान रखना है, या प्लेसेस को ध्यान रखना है। इससे जो है 2023 में भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो इसमें संबंध होगा ऑप्शन ए, यानी विदेशी व्यापार करने वाले बंदरगाह से। तो इसमें देखिए चौल जो थी गुप्त राज, गुप्त वंश में बंदरगाह में से एक था। रोमन साम्राज्य की संपत्ति पश्चिमी भारत में कल्याण, चौल, ब्रोच, खंभात बंदरगाहों के माध्यम से भारत पहुंचा। आंध्र क्षेत्र में बात करें तो कदुरा, घंटशाला, कावेरीपट्टनम को पुहार, टोंडला पांड्य क्षेत्र का बंदरगाह था। तो इस प्रकार देखेंगे इसमें जो ऑप्शन सही होगा ऑप्शन ए या ए सही हो जाएगा, विदेशी व्यापार करने वाले बंदरगाह थे। अब दोस्तों बात करेंगे हम लोग अदर इंपॉर्टेंट जो कुछ पॉइंट है समुद्री बंदरगाह के बारे में, इसको भी आपको ध्यान रखना। महत्वपूर्ण प्राचीन बंदरगाह जैसे अरिकमेडु, भरूच, कालिट, लोथल, मुजरिस, पुम्पुहार, तूतीकोरन बंदरगाह। मुजरिस पुम्पुहार 2023 में पूछा गया था, ये क्या है?
ये चीज़ें आपको ध्यान रख, एडिशनल इन्फॉर्मेशन इसीलिए दी जाता है ताकि आपको चीज़ें ध्यान रखनी हो और ध्यान रखनी है, वीडियो पॉज करके आपको देख लेना है। और previous year question paper solve करने का फ़ायदा यही होता है कि इस क्या ध्यान रखना है, क्या नहीं ध्यान रखना है, कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं पिछली बार और आगे आने वाले साल में कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आपको इम्पोर्टेंस समझ में आएगी, वरना आप अंधेरे में ही तीर चलाते रहेंगे। और आप अर्जुन तो है नहीं महाभारत के, आपका निशाना जो है मछली पर ही लगेगा। ठीक है, 2021 की बात करें बहरहाल, तो निम्नलिखित में कौन सा प्राचीन नगर अपने उन्नत जल संचयन और प्रबंधन प्रणाली के लिए सुप्रसिद्ध है, जहां बांधों की श्रृंखला का निर्माण किया गया था और संबंध जलाशय में एक नहर के माध्यम से जल को प्रवाहित किया जाता था? धौलावीरा, राखीगढ़ी, कालीबंगा, रोपड़। अभी मैंने इसके पहले वाले में बताया कि रोपड़ में किस लिए फेमस है, कालीबंगा, राखीगढ़ी। लेकिन जहाँ तक धौलावीरा की बात है तो धौलावीरा जो है ये अपने उन्नत जल संचयन और प्रबंधन के लिए जो है फेमस है। तो यहाँ पर देखिए गुजरात में जो है ये धौलावीरा एरिया है। यहाँ पर देखिए अपने उन्नत जल संचयन के लिए फेमस है और यहाँ पर बांधों का निर्माण किया गया है, जल प्रवाहित का सिस्टम अच्छा है, ड्रेनेज सिस्टम अच्छा है। इसके अलावा यहाँ तक रोपड़ की बात करें तो रोपड़ आपको पता है कुत्ते के साथ जो है मानव कंकाल मिले हैं और ये रोपड़ कहाँ सतलज नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, ये रोपड़ है और ये राखीगढ़ी है और ये कालीबंगा है, धौलावीरा है, ये लोकेशन हो गई। इसके अलावा और सारी लोकेशन आपको ध्यान रखना है। अब इसमें अदर इंपॉर्टेंट साइट में क्या क्या मिला है, कौन सी नदी के किनारे है, इसको हम चर्चा कर चुके हैं, फिर से चर्चा करने नहीं बैठेंगे। तो आप देख रहे होंगे कितने इंपॉर्टेंस है कि लगातार इससे क्वेश्चन बन रहे हैं। 2021 में ही क्वेश्चन पूछा गया, गुप्त वंश के पतन से लेकर आरंभिक 7वीं शताब्दी में हर्षवर्धन के उत्थान तक उत्तर भारत में निम्नलिखित में किन राज्यों का शासन था? मगध के गुप्त, मालवा के परमार, थानेसर के पुष्यभूति, कन्नौज के मखौर, देवगिर के यादव, वल्लभ के मैत्रक। तो आपको सही उत्तर आपको बताना है कि गुप्त वंश के जो पतन से लेकर आरंभिक 7वीं शताब्दी में हर्षवर्धन के उत्थान तक उत्तर भारत में किन राज्यों का शासन था। जहाँ तक मगध के गुप्त की बात करें तो 7वीं शताब्दी की शुरुआत मानी जाती है। थानेसर के पुष्यभूत की बात करें तो इनका जो है समय छठवीं से सातवीं शताब्दी तक। इसके अलावा देवगिरी के यादव की बात करें तो जिनका जो है ग्यारह सौ सत्तासी से तेरह सौ सत्रह, ठीक है, पाँच एलिमिनेट कर दीजिए। वल्लभ के मैत्रक की बात करें तो आठवीं शताब्दी तक, ठीक है। और कन्नौज के मखौर की बात करें तो ये लगभग जो है छः सौ छःवीं शताब्दी तक। और मालवा के परमार जो है इसमें आएंगे नहीं, यानी कहने का मतलब इसमें जो सही होगा मगध के गुप्त, थानेसर के पुष्यभूति, कन्नौज के मखौर और वल्लभ के मैत्रक, यानी एक तीन चार छः ही जो है सातवीं शताब्दी के हर्षवर्धन के उत्थान तक जो है उत्तर भारत में मौजूद थे। एक तीन चार सॉरी एक तीन चार छः।
इसमें ऑप्शन सही होंगे। यहाँ पर देखिए इसका एक्सप्लेनेशन दिया गया है, इसको आपको देख लेना है वीडियो पॉज करके। जो एक्सप्लेनेशन में बातें रहती है वो हम बता देते हैं और डिटेल में आप एक्सप्लेनेशन जो है यहाँ से वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। ये आपकी जिम्मेदारी है। हमें जो सही जो ज़रूरी लग रहा है उसका डिस्कशन कर दे रहे हैं। अब जो आप जो चीज़ें आप खुद पढ़ सकते हैं तो फालतू वीडियो के ड्यूरेशन बढ़ाने से कोई फ़ायदा है नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 2021 में पूछा गया, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, ऐतिहासिक स्थान दिए गए हैं और उनकी किस कारण वो फेमस है। बुर्जहोम शैलकृत देव मंदिर कारण, चंद्रकेतुगढ़ जो है टेराकोटा कलाकार, गणेश्वर जो है ताम्र कलाकृतियों का सही आपको सुमेलित करना है। जहाँ तक बुर्जहोम की बात करें तो बुर्जहोम एक जो है कश्मीर वैली में आप देखेंगे स्थित है, हड़प्पा स्थल है या फिर सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल है। और हड्डियों और पत्थरों से बने जो है उपकरण और कर्मकांडों की प्रथाओं का जो है वहाँ पर प्रतिनिधित्व मिलता है। तो इस प्रकार ऑप्शन एक जो है एलिमिनेट कर दीजिए, ये गलत है। और चंद्रकेतुगढ़ की बात करें तो चंद्रकेतुगढ़ जो है ये आपको मिलेगा कलकत्ता में, आपको मिलेगा विंध्याधरी नदी किनारे। यहाँ पर जो है आपको टेराकोटा कला की कुछ प्रस्तर मूर्तियाँ भी मिली हैं। तो इस प्रकार ऑप्शन दो जो है सही है। गणेश्वर की बात करें तो गणेश्वर में ताम्र कलाकृतियाँ मिलेंगे। और गणेश्वर आप अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ा होगा, History का थीम फर्स्ट जो है ट्वेल्व क्लास का, तो उसमें आप देखेंगे तो राजस्थान का जो खेतड़ी क्षेत्र है जो तांबे के लिए जो है जाना जाता है, इसे जो आर्कियोलॉजिकल यानी इसे जो है कहते हैं गणेश्वर और जोधपुरा संस्कृत के रूप में जानते हैं, तो उसी से संबंधित है गणेश्वर, जिसे ताम्र कलाकृतियाँ वहाँ पर विद्यमान है। इस प्रकार देखेंगे दो और तीन इसमें सही है। तो ये है बुर्जहोम, ठीक है, बुर्जहोम की लोकेशन। इसके अलावा देखिए इसमें ऑप्शन दो और तीन है, ये आपको पढ़ लेना है एक्सप्लेनेशन। अब हम बात करेंगे एनसीईआरटी की। एनसीईआरटी का जो पहला वाला थीम्स इन इंडियन History, इसका हिंदी में भी आपको मिल जाएगा। इसमें जो पहला पार्ट है इसी में जो है आपको, अगर आप ये पढ़ लेते हैं, लेकिन आपको पढ़ेंगे कैसे आपको समझ में आएगा क्या इंपॉर्टेंट है, previous year question paper solve करेंगे तो ही समझ में आएगा। तो इसमें देखिए यहाँ पर लिखा है खेतड़ी क्षेत्र में मिले साक्ष्यों के पुरातत्वविदों ने गणेश्वर और जोधपुरा संस्कृत का नाम दिया है। ठीक है, कच्चा माल प्राप्त करने के लिए एक अन्य नीति थी राजस्थान के खेतड़ी अंचल तांबे के लिए, दक्षिण भारत में सोने के लिए जैसे अभियान खोजे गए थे। ठीक है, और इसमें देखिए उपमहाद्वीपों तथा उसके आगे आने वाले माल के बारे में, ट्रेड के बारे में जहां बात की जा रही थी, तो वहां पर जो है खेतड़ी क्षेत्र की चर्चा की गई है, जिसे पुरातत्वविद गणेश्वर और जोधपुरा संस्कृत के नाम से जो है उद्धृत करते हैं। तो इस प्रकार इसमें देखेंगे इसमें जो है दो और तीन सही है। चंद्रकेतु की जो जहाँ तक बात है वो टेराकोटा कला से है, गणेश्वर जो है वो ताम्र कलाकृतियों से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, इसमें पूछा है प्राचीन भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है। मिताक्षरा ऊंची जाति की सिविल विधि थी और दया भाग निम्न जाति की सिविल विधि थी। ऑप्शन दो, मिताक्षरा व्यवस्था में पुत्र को अपने पिता के जीवन काल में संपत्ति का अधिकार दावा कर सकते थे, जबकि दया भाग में व्यवस्था थी पिता के मृत्यु के उपरांत ही पुत्र संपत्ति पर अधिकार का दावा कर सकते थे। ऑप्शन तीन है मिताक्षरा व्यवस्था किसी परिवार के केवल पुरुष सदस्यों के संपत्ति संबंधी मामलों पर विचार करती थी, जबकि दया भाग जो है किसी व्यवस्था किसी परिवार के पुरुष एवं महिला सदस्यों के दोनों के संपत्ति संबंधी मामलों पर विचार करती थी। तो आपको बताना है कौन सा कथन सही है, मिताक्षरा जो व्यवस्था थी उसके बारे में पूछ रहा है। तो मिताक्षरा कानूनी व्यवस्था की बात करें तो उसमें कोई सिविल विधि या ऊंची जात की निजी जात की बात की ही नहीं गई, यानी विशेष जात के लिए थी ही नहीं। जो मिताक्षरा थी, मिताक्षरा व्यवस्था में जो है इसमें क्या था, इसमें जो था पुत्र अपने पिता के जीवन काल में ही संपत्ति के अधिकार का दावा कर सकता था, जबकि दया भाग व्यवस्था में पिता अपने मृत्यु के उपरांत पुत्र संपत्ति पर अधिकार करने का दावा कर सकता था। ये बात बिल्कुल सही मिताक्षरा सिस्टम, मिताक्षरा कानूनी सिस्टम में, इसको और डिटेल में भी आगे चर्चा करेंगे। ऑप्शन तीन की बात करें तो ऑप्शन तीन जो है गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि इसमें कह रहा है कि दया भाग व्यवस्था में किसी परिवार में पुरुष और महिला सदस्यों दोनों को संपत्ति के मामले में विचार करने का विचार था। तो ये बात गलत है, क्योंकि चाहे वो अगर बात करें मिताक्षरा कानून की या दया, दया भाग कानून की, इसमें सिर्फ पुरुषों के जो है संपत्ति के अधिकार की बात की गई, महिलाओं सदस्यों के अधिकार संपत्ति के अधिकार की बात नहीं की गई है। तो इस प्रकार देखेंगे इसमें केवल दो ऑप्शन बी जो है सही है, एक और तीन इसमें गलत है। ठीक है, तो इसमें देखिए मिताक्षरा कानून और दया भाग कानून। मिताक्षरा कानून यह विरासत के नियमों के संबंधी याज्ञवल्क्य स्मृति पर आधारित है। इस कानून के तहत जैसा कि हिंदू उत्तराधिकार संशोधन अधिनियम 2005 द्वारा किए गए संशोधनों के तक अस्तित्व में था, पुत्र जन्म से पैतृक संपत्ति में रुचि प्राप्त करता था। मिताक्षरा कानून में एक सहदायिकी की मृत्यु पर उसकी रुचि जीवित सहदायिकों के साथ विलीन हो जा हो गई। दयाभाग कानून की बात करें, दयाभाग जो है बारहवीं शताब्दी में जीमूत वाहन द्वारा संपत्ति की हिंदू विरासत की कूट है। दयाभाग व्यवस्था में पिता के जीवन काल के दौरान पुत्र को अपने पिता की विरासत का हिस्सा होता नहीं होता था। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब बात करते हैं दोस्तों 2022 में। 2022 में दो क्वेश्चन पूछे गए थे ANCIENT HISTORY से। राजा का नाम दिया गया था, राजवंश पूछा था। निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना था। नानुक, चंदेल, जयशक्ति, परमार, नागभट द्वितीय, गुर्जर प्रतिहार, भोज जो थे राष्ट्रकूट से। आपको बताना कौन सा सही सुमेलित है। तो इसमें राजा और राजवंश की बात जहाँ तक करें तो नानुक जो थे, नानुक जो थे वो चंदेल वंश के संस्थापक थे, तो इनका संबंध बिल्कुल सही है। जयसक्त की बात करें, जयसक्त परमार वंश से न संबंधित होकर चंदेल वंश संबंधित है। नागभट्ट द्वितीय की बात करें तो नागभट्ट द्वितीय का संबंध गुर्जर प्रतिहार वंश से था, ये भी सही है। भोज की बात करें, भोज राष्ट्रकूट से संबंधित नहीं थे, भोज भी गुर्जर प्रतिहार से संबंधित थे। और जहाँ तक दोस्तों राष्ट्रकूट की बात है तो राष्ट्रकूट बादामी के प्रारंभिक चालुक्यों के अधीन क्या थे, अधिकारी थे। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा अगर बात करें तो राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक की बात करें तो राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक कौन थे, दंतिवर्मन थे। तो इसमें एक और तीन जो थे केवल दो युग्म सुमेलित हैं। अब आप 2022 में देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसमें देखिए ये यहाँ पर ट्रेलर था यूपीएससी का, यूपीएससी का ट्रेलर था कि जैसे 2023 में जो है पैटर्न चेंज करने का, क्वेश्चन पूछने का, जो एलिमिनेशन मेथड था वो हटा देने का। तो 2022 में देखिए युग्म से जैसे क्वेश्चन पूछे गए, 2023 में पूरा क्वेश्चन युग्म में पर आधारित कर दिया गया। तो इसमें देखेंगे नानुक और नागभट्ट जो है यानी केवल दो युग्म सुमेलित है। तो ये तो ट्रेलर था, कुछ क्वेश्चन 2022 में दिए गए थे, 2023 में पूरे तरीके से युग्म आधारित कर दिए गए, एलिमिनेशन मेथड हटा दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे तो इसमें देखिए बुंदेलखंड के चंदेल प्रतिहार वंश, राष्ट्रकूट वंश के बारे में दिया गया है, इसको आप वीडियो पॉज करके या pdf से पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इसमें कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है, 2022 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। ऑप्शन एक, न्यायिक दंड के परिणाम स्वरूप कोई व्यक्ति दास हो सकता था। ऑप्शन दो, स्त्री दास अपने मालिक के संसर्ग पुत्र को जनन पर कानूनी तौर पर मुक्त होती थी, हो जाती थी। ऑप्शन तीन, यदि स्त्री दास का मालिक उस स्त्री से पैदा हुए पुत्र का पिता हो तो उस पुत्र को मालिक का पुत्र होने का कानूनी हक मिलता था। आपको बताना कौन सा कथन सही है। तो अगर बात करें कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार न्यायिक दंड के परिणामस्वरूप कोई व्यक्ति दास हो सकता है, ये बात बिल्कुल सही है। और इसके अलावा ऑप्शन दो भी सही है, यानी स्त्री दास अपने मालिक के संसर्ग पुत्र से पैदा होने पर कानूनी तौर पर मुक्त हो जाती थी। ऑप्शन तीन की बात करें, अगर कोई दास स्त्री है, मालिक जो है उस स्त्री से पैदा हुए पुत्र को पुत्र का पिता होता है तो उस पुत्र को मालिक का पुत्र होने का कानूनी हक मिलता है। तो इसमें जो है कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो है न्यायिक दंड में ये सारी चीज़ें लिखी गई है, इसमें एक और दो तीन तीन जो है सही है। तो यहाँ पर देखिए कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार मौर्य काल के एक महत्वपूर्ण विकास कृषि कार्यों में दासों का रोजगार था, यानी पहले से चल रहा था। और अर्थशास्त्र में कहा गया है कि एक आदमी जन्म से स्वेच्छा से खुद को बेचकर युद्ध में कैद होकर न्यायिक दंड के परिणाम स्वरूप गुलाम या दास हो सकता है। ठीक है, तो इस प्रकार आप देखेंगे कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र के बारे में, न्यायिक दंड के बारे में ये तीनों ऑप्शन सही है और डिटेल में यहाँ पर दिया गया है, इसको आपको पढ़ लेना है। अब बात करेंगे 2023 में ANCIENT HISTORY से कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन था नहीं, जो भी था हमने जो है art &culture में करवा दिया है। जैसे भारतीय और संस-, कला और संस्कृति 2023 वाले क्वेश्चन में हमने करवाया कि धान्य कटक, ये भी मैप बेस्ड क्वेश्चन था, ये भी जो है themes of India first chapter से पूछा गया था, यानी फर्स्ट बुक से पूछा गया था। जो महासंघों के अधीन एक प्रमुख बौद्ध केंद्र के रूप में समृद्ध हुआ, निम्नलिखित में किस एक क्षेत्र में अवस्थित? आंध्र, गांधार, कलिंग, मगध। तो आप देखेंगे धान्य कटक यहाँ पर है, धान्य कटक देखेंगे तो आंध्रा है। बहरहाल हमने इसको सॉल्व, सॉल्व करवाया है। ये चीज़ें आपको जो है हमारे art &culture की जो है प्लेलिस्ट में आपको देख लेनी है। इसके अलावा देखिए क्वेश्चन जो है स्तूप के बारे में पूछा गया था। फिर जो है प्राचीन दक्षिण भारत में देखिए यहाँ पर जो है बंदरगाह के बारे में, कोरेकोई, पुमहार, मुच्चीस के बारे में जैसे 2022 में क्वेश्चन पूछा गया, 2021 में क्वेश्चन पूछा गया कि बंदरगाह से संबंधित एंशिएंट बंदरगाह पोर्ट से संबंधित क्वेश्चन उसे 2023 में क्वेश्चन पूछा गया। तो ये चीज़ें मैं सॉल्व करवा चुका, इसीलिए हम इसको सॉल्व नहीं करवाए। देखिए वट कुर्तल के बारे में आया है, ठीक है, और इसमें देखिए होयसल, गहड़वाल, काकती, यादव के बारे में कितने साम्राज्य राज्य आदि 8वीं शताब्दी ईसा पूर्व स्थापित किए गए। तो ये इसमें देखिए 7वीं शताब्दी के बारे में पूछा था, हर्ष के काल के बारे में पूछा था। तो देख रहे हैं कैसे पैटर्न चेंज हो रहा है। इसमें साहित्यिक कृत रचनाकार के बारे में पूछा जैसे पहले पूछा गया था। अब इसमें देखिए जैन परंपरा के बारे में देखिए क्वेश्चन आया है, तो आप इसको एक जगह का कर लीजिए। जैसे इसमें क्वेश्चन पूछा, तो विजयनगर साम्राज्य के बारे में क्वेश्चन आया है, तो ये इन क्वेश्चनों को आप एक जगह करेंगे, इसको आपको प्रॉपर नोट्स तैयार हो जाएगा। आप अगर हमारी pdf ही पढ़ लेते हैं art &culture की या history की, तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपको तैयार हो जाएंगे। और अगर आप जो है, अगर आप एनसीईआरटी से ही रिवीजन करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आपको खोजने पर नहीं मिलेगी और इससे आप मिलान करके एक प्रॉपर नोट्स तैयार कर सकते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक होगा हमारा मिडाइवल इंडिया, यानी मिडाइवल history बात कर सकते हैं। art &culture हमने सॉल्व कर लिया, ancient history सॉल्व कर लिया, Geography जो है अब चल रहा है previous year question paper, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक होगा मिडाइवल इंडिया और Geography. तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको क्लासेस पसंद आ रहे हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में मिडाइवल history और Geography के साथ।